हाय फ्रेंड्स, best business nb channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के Video में हम आपको 250 अंडों का होममेड semi automatic incubator बता रहे हैं दोस्तों। जी हाँ, जैसा कि आप Video में देख रहे हो, ये घर पे बना 250 अंडों का सेमी ऑटोमेटिक incubator है। इसे बनाने वाले हमारे एक ग्राहक है सुबोध कुमार जी, नवादा बिहार से। इन्होंने इसे बनाया दोस्तों। इन्होंने सिर्फ हमारे पास से S T C three zero two eight controller purchase किया था, कम्बो कंट्रोलर, और बाकी कुछ छोटे मोटे स्पेयर पार्ट लिए थे, और यह incubator उन्होंने अपने घर पे खुद बनाया है। इसे बनाने के लिए इन्होंने पूरी तरह से लकड़ी का इस्तेमाल किया है दोस्तों। ये खुद शायद कारपेंटर है करके इन्होंने बढ़िया बनाया और आप देख सकते हो बाहर से इन्होंने पूरा थर्माकोल का इंसुलेशन दिया है। तो चलो मैं आपको इसको incubator को अंदर से बता दूं। तो ये देखिए आप, इस incubator का जो पूरा कैपेसिटी है वो 250 अंडों का है। इसमें 50-50 अंडों की 5 ट्रे लगती है और इसमें अभी फ़िलहाल डक यानी बतख का अंडा रखा हुआ है। आप देख सकते हो टेम्परेचर सेंसर भी आपको दिख रहा होगा, ह्यूमिडिटी सेंसर भी आपको दिख रहा होगा। पीछे के साइड में इन्होंने फ़ैन दिया हुआ है और टेम्परेचर के लिए लाइट दी हुई है। और नीचे दोस्तों ह्यूमिडिटी बनाने के लिए इन्होंने एक छोटी फ़ैन और पानी के अंदर हीटर डाला हुआ है। आप देख सकते हो incubator में सब तरफ टेम्परेचर बनाए रखने के लिए इन्होंने थर्माकोल का इस्तेमाल किया है। जी हाँ, इनके यहाँ पे थोड़ी लाइट की समस्या है, साथ ही वोल्टेज भी पूरा प्रॉपर नहीं मिलता करके इनको ज़्यादा इंसुलेशन देना पड़ा है। और अभी इसके अंदर जो डक का अंडा रखा है तो इसकी अभी हम Candaling भी करने वाले हैं। मैं आपको चूज़े के अंदर ग्रोथ हो रही है या नहीं ग्रोथ हो रही है ये भी बताऊंगा। अभी तक इनके incubator का रिजल्ट का जो रेशो है वो 75 से 85 के बीच में रहा है दोस्तों डक के लिए, क्योंकि ये ज़्यादातर डक में ही incubator का इस्तेमाल करते हैं, बतख के अंडे ही ये हैच करते हैं। और इन्होंने मात्र S T C three zero two eight का इस्तेमाल करके incubator को बनाया है दोस्तों। आप देख सकते हो इनका जो गेट है इसके बीच में एक शीशा लगा हुआ है और उसके आजू बाजू पूरा थर्माकोल का मोटा सीट लगाया हुआ है। तो अभी हम डक्स eggs की Candaling करेंगे। तो Candaling करने के लिए इनके पास एक सीधा और सिंपल तरीका है। इनकी ट्रिक मुझे भी पसंद आई। इनके पास एक छोटी सी एलईडी लाइट है दोस्तों। जी हाँ, 20 रुपये वाली एक एलईडी लाइट है। उसको ये 12 वोल्ट सप्लाई दे के चालू करते हैं और उसके ऊपर Candaling करते हैं। तो एलईडी लाइट के ऊपर भी कितनी शानदार Candaling होती है आप देख सकते हो। ये देखिए, ये अंडे के अंदर पूरी तरह से chuja बनना शुरू हो चुका है दोस्तों। आप देख सकते हो बीच में अच्छा खासा बॉल बना हुआ है और उसको अच्छी खासी वेन भी है। अब दूसरा अंडा भी वो उसी रैक पर से उठाएंगे।
और Candaling टॉर्च के ऊपर रख देंगे। ये देखिए इसमें थोड़ा वेन ज़्यादा बनी हुई दिख रही है दोस्तों। आप भी Video में साफ-साफ चूज़ों की ग्रोथ देख सकते हो। ये भाई साहब ने इस incubator के पीछे अच्छी खासी मेहनत की है, बढ़िया incubator बनाया कम बजट में। और इस incubator को देख के मैं अच्छा खासा प्रभावित हुआ करके मैं दोस्तों आपके लिए इस भाई साहब का Video लेकर आया हूँ। इनका रिजल्ट भी बढ़िया आ रहा है। आप भी इस तरह से होममेड incubator बनाकर अंडों से चूज़े निकाल सकते हो। आपको ये हमारी Video कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। Video पसंद आई हो तो Video को लाइक करके अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी मित्रों का धन्यवाद।